Hello friend, welcome to my channel. Friend, aasteen का डिज़ाइन बनाने के लिए सबसे पहले हम आस्तीन की लंबाई नाप लेंगे। तो फ्रेंड, हमारी आस्तीन की लंबाई 11 इंच है। हमने इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आस्तीन की लंबाई 11 इंच ली है। तो फ्रेंड, अब हमें आस्तीन के कपड़े को इस तरीके से दो भागों में कट कर देना है बीच में से। तो फ्रेंड, इस तरीके से आस्तीन के कपड़े को कट करने के बाद हमें इस तरीके से छोटे-छोटे कटे हुए कपड़े चाहिए। तो फ्रेंड, इसकी लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। इसकी चौड़ाई ढाई इंच है और इसकी चौड़ाई पाँच इंच है फ्रेंड। तो आपको इतना लंबा और इतना चौड़ा कपड़ा लेना है, ढेर सारी कटी हुई। तो अब हम क्या करेंगे फ्रेंड, हमें कागज़ चाहिए तो हम कागज़ ले लेते हैं। ये रहा हमारा कागज़। तो फ्रेंड, कागज़ पे हमें इस तरीके से कपड़े को फोल्ड करके तिरछी में लगाना है और इसके ऊपर हमें सिलाई चला देना है। तो इस तरीके से इसके ऊपर सिलाई चलाएं। अब यहाँ पे स्टॉप करके हम दूसरे कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करके ज्वाइंट करेंगे। इस तरीके से तिरछी में आपको ज्वाइंट करना है। अब यहाँ से इस तरीके से हम घुमा लेंगे। अब हम इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई चला लेंगे तिरछी में। बिल्कुल इसी तरीके से हमें दोबारा सिलाई करना है फ्रेंड। तो बिल्कुल इसी तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर हम यहाँ पे लगाएंगे, थोड़ा सा नीचे साइड में इस तरीके से लगाएंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला देंगे। तो इस तरीके से सिलाई करते हुए बीच में फिर स्टॉप करेंगे हम, फिर दूसरे कलर के कपड़े को यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से सिलाई करते हुए अब डिज़ाइन को हम इस तरीके से घुमा लेंगे फ्रेंड। यहाँ पे हल्का सा सिलाई करें, फिर इस तरीके से डिज़ाइन को हम घुमा लेंगे और इसके ऊपर इस तरीके से हम सीधी सिलाई चला देंगे फ्रेंड। तो फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको सारे डिज़ाइन को तैयार करना है। तो बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को फोल्ड करके हम डिज़ाइन को तैयार कर लेंगे।
तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। अब हम आस्तीन का कपड़ा लेंगे और इसे इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे। इस तरीके से फोल्ड करके हम डिज़ाइन के ऊपर इस तरीके से लगाएंगे और इसके ऊपर हम सीधी सिलाई चला लेंगे। तो फ्रेंड, एक बराबर में इस तरीके से आपको आस्तीन के कपड़े को फोल्ड करके एक बराबर में डिज़ाइन के ऊपर लगाकर आपको सिलाई चला लेनी है। तो फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आप भी सिलाई करें। तो फ्रेंड, हमने एक साइड में इस तरीके से आस्तीन के कपड़े पे सिलाई चला ली है। अब दूसरे साइड में भी बिल्कुल इसी तरीके से हम कपड़े को फोल्ड करेंगे इस तरीके से और एक बराबर में डिज़ाइन के ऊपर लगाते हुए हम इसके ऊपर सिलाई चला देंगे। तो फ्रेंड, इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में बना सकते हैं, जो कि हमने बहुत ही इजी स्टेप में आपको इस डिज़ाइन को बनाना बताया है। तो फ्रेंड, इस तरीके से हमने दूसरे साइड में भी आस्तीन के कपड़े को ज्वाइंट कर लिया है डिज़ाइन में। अब हम ऊपर के साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेंगे।
और नीचे की साइड से भी हम एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेते हैं फ्रेंड। यहाँ से इस तरीके से कट कर लेना है। इस तरीके से डिज़ाइन को कट करने के बाद अब आस्तीन के कपड़े को हम उल्टा कर लेंगे और पीछे की साइड से भी हम एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेंगे। इस तरीके से आपको एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लेना है दोनों तरफ से। तो फ्रेंड, हमने पीछे की साइड से इस तरीके से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर लिया है। अब डेढ़ इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसे यहाँ पे इस तरीके से लगाकर इसके ऊपर हम सीधी सिलाई चला लेंगे एक बराबर में इस तरीके से। तो फ्रेंड, हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब यहाँ से हम एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर दें। अब आस्तीन के कपड़े को सीधा कर लें। अब इसे हमें क्या करना है, नीचे के साइड में एक बराबर में इस तरीके से कट कर लें। अब हम यहाँ पे इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए फ्रेंड इस बात का ध्यान रखें कि आपका फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक बराबर होना चाहिए, कहीं ज़्यादा चौड़ा नहीं होना चाहिए और कहीं ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए, बिल्कुल एक बराबर में फोल्ड होना चाहिए आपका कपड़ा। तो फ्रेंड इस तरीके से आपको एक बराबर में सीधी सिलाई चला देनी है। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस तरीके से फ्रेंड इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद अब इसके नीचे की साइड का डिज़ाइन बनाने के लिए हम बाकरम लेंगे। तो फ्रेंड हमारी बाकरम की लंबाई और चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं। हमारी बाकरम की चौड़ाई तीन इंच है। अब बाकरम की लंबाई फ्रेंड हमें आस्तीन की चौड़ाई के बराबर लेनी है, इस तरीके से नाप लें। अब हम इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे, फिर इसे दोबारा इस तरीके से फोल्ड करेंगे, फिर इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे फ्रेंड एक बराबर में। अब हम इसकी तिरछी में cutting कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको तिरछी में इसकी cutting करनी है। यहाँ से कट करेंगे, फिर इस तरीके से घुमा ले बाकरम को, फिर इस तरीके से यहाँ से कट कर लें। तो फ्रेंड हमारा बाकरम का डिज़ाइन का cutting कुछ इस तरीके से हुआ है। इसे इस्त्री की सहायता से कपड़े पे इस तरीके से चिपका लें और कपड़े को इस तरीके से फोल्ड करें। अब फ्रेंड हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। तो जिस शेप में हमारा डिज़ाइन है उसी शेप में हम सिलाई चला लेंगे। तो इस तरीके से आपको बाकरम के बिल्कुल एकदम बाकरम के ऊपर ही आपको सिलाई चलानी है, ना ही उसके बगल में सिलाई चलानी है, ना ही उसके आगे सिलाई चलानी है, बिल्कुल बाकरम के ऊपर ही आपको सिलाई चलानी है इस तरीके से। अब यहाँ से इस तरीके से कपड़े को घुमाते हुए हम सिलाई करेंगे, जो कि आप इस तरीके से इस डिज़ाइन के ऊपर आराम से सिलाई चला सकते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। इस लाइन को कंप्लीट करने के बाद जिस शेप में हमारा बाकरम है उस शेप में हम कपड़े की cutting कर लेंगे। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको कपड़े की cutting कर लेनी है।
एक बराबर में इस तरीके से कपड़े की cutting करें फ्रेंड। तो फ्रेंड इस तरीके से जिस शेप में हमारा बाकरम था उसी शेप में हमने कपड़े की cutting कर ली है। इस तरीके से कपड़े की cutting करने के बाद फ्रेंड अब हमें क्या करना है, बाकरम के बीचों बीच हमें हल्का हल्का छोटा छोटा कट देना है, जिससे हमारा बाकरम अच्छे से फोल्ड हो जाए और उसमें फिनिशिंग अच्छा आए। तो इसलिए हम इस तरीके से सारे डिज़ाइन में छोटे छोटे कट दे देंगे। इस तरीके से कट देने के बाद फ्रेंड अब हम सारे बाकरम को इस तरीके से सीधा कर लेते हैं। तो फ्रेंड इस तरीके से आपको सारे बाकरम को सीधा कर लेना है एक बराबर में। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड इस तरीके से बाकरम को सीधा करने के बाद पेन की सहायता से या जो भी चीज़ आपके पास है इसे इस तरीके से डिज़ाइन के अंदर डाल के डिज़ाइन को परफेक्टली पलट ले, जिससे हमारा नोखीला डिज़ाइन आ जाए। तो इस तरीके से फ्रेंड देखिए हमारे बाकरम में नोखीला डिज़ाइन आ गया है। अब फ्रेंड एक चौड़ा सा लंबा सा कपड़ा लेंगे, इसकी चौड़ाई कितनी है ये नाप लेते हैं फ्रेंड। इसकी चौड़ाई साढ़े तीन इंच है। हमें इस तरीके से इसे फोल्ड करना है, थोड़ा ज़्यादा फोल्ड करना है हमें, क्योंकि इसे हमें मोटे में और चौड़ी पट्टी वाली डोरी बनानी है। तो इस तरीके से हम इसके ऊपर सीधी सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से आपको फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है आपको फ्रेंड। तो फ्रेंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाना ना भूलें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड इस तरीके से हमने एक साइड में सिलाई चला ली है। अब इसके दूसरे साइड में भी हम सिलाई चला लेते हैं एक बराबर में। इस तरीके से आपको दूसरे साइड में भी फ्रेंड सिलाई चला लेनी है, जो कि हमने दूसरे साइड में भी सिलाई कंप्लीट कर ली है फ्रेंड। अब हमें क्या करना है, अब दोनों डिज़ाइन को इस तरीके से हमें ज्वाइंट करना है। ऊपर की साइड से हम सिलाई चलाते हुए चौड़ी पट्टी वाली डिज़ाइन में इस तरीके से हम डिज़ाइन को ज्वाइंट करेंगे और इस तरीके से डिज़ाइन को घुमाते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई चलानी है। तो बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड आप भी डिज़ाइन को इस तरीके से घुमाते रहें और इसके ऊपर सिलाई चलाते रहें। आपकी चौड़ी पट्टी वाली डोरी डिज़ाइन के नीचे इस तरीके से लगी होनी चाहिए और इसके ऊपर इस तरीके से सिलाई चला लें। तो फ्रेंड इस तरीके से आप इस डिज़ाइन को बहुत ही इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं, जो कि फ्रेंड हमने बहुत ही इजी स्टेप में आपको बताया इस डिज़ाइन को बनाना। तो फ्रेंड इस तरीके से हमारी ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। तो फ्रेंड हमारा डिज़ाइन आपको कैसा लग रहा है कमेंट में बताना ना भूलें। तो फ्रेंड यहाँ से अब हम धागे को कट कर लेंगे।
इस तरीके से डिज़ाइन बनाने के बाद अब हम आस्तीन के कपड़े को इस तरीके से डिज़ाइन में ज्वाइंट करके इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे इस तरीके से, जो कि फ्रेंड हमारे ये लाइन भी कंप्लीट हो चली है। अब हम किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डिज़ाइन को कट कर देंगे, यहाँ से इस तरीके से कट कर दें। अब दूसरे साइड से भी एक बराबर में हम कट कर लेंगे। तो फ्रेंड हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो चला है। Thanks for watching my video.